नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका chamatkari totke channel पे। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि क्या आपके स्वप्न में या आपके सपने में आपके प्रियजन आते हैं तो इसका क्या रहस्य है। तो दोस्तों, आज हम इस रहस्य के बारे में आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए। दोस्तों, जो हमारे अपने होते हैं और जब वो हमसे बिछड़ जाते हैं तो हमारे स्वप्न में वो आने लगते हैं, क्योंकि हम उनके बारे में अत्यधिक सोचने लगते हैं। हमारे किसी प्रियजन के बिछड़ जाने पर हम इतने भाव विभोर हो जाते हैं कि हम हर वक्त उनके बारे में सोचने लगते हैं, जिससे कि क्या होता है, वो हमारे सपने में आने लगते हैं और इससे हमें अपनी जिंदगी के कुछ छिपे हुए जो राज हैं वो भी दिखाई देने लगते हैं। हम उसे सत्य समझ बैठते हैं। स्वप्न को हम स्वप्न ना मानकर सच समझ बैठते हैं। कई बार हमें हमारे परिजन दिखाई देते हैं, वो हमारी मदद करते हुए स्वप्न में दिखाई देते हैं और कई बार वो हमें कुछ चेतावनी देते हुए भी दिखाई देते हैं। परामनोविज्ञान के मुताबिक यदि किसी परिजन को व्यक्ति से बेहद लगाव होता है तो वो हमारे सपने में आकर कोई सावधानी या सलाह देकर जाते हैं। लेकिन दोस्तों, वो जब भी ये सलाह या सावधानी देते हैं तो वो शब्दों में इसे बयां नहीं करते, ज़्यादातर वो इशारों का ही इस्तेमाल करते हैं। तो यदि हम उनके इशारे समझ जाएं तो हम वो चीज़ कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन यदि ये जो क्रम है स्वप्न में उनके प्रियजनों के आने का जो क्रम है, यदि ये एक से ज़्यादा बार हो रहा है, लगातार हो रहा है, बार-बार हो रहा है दोस्तों, तो ये एक गंभीर समस्या हो सकती है। क्योंकि अगर हम बार-बार किसी चीज़ के बारे में सोचते रहेंगे तो वो चीज़ हमें हर वक्त अपने आसपास महसूस होने लगेगी। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब हमारे प्रियजन इस लोक को छोड़कर दूसरे लोक में जाते हैं तभी उनका इस लोक से संबंध टूट जाता है। हालांकि हमारे दिल से, हमारे जहन से वो कभी दूर नहीं जाते, लेकिन दोस्तों बार-बार इस तरीके से उन्हें उस लोक से बुलाना, अर्थात हम यही मानेंगे कि उस लोक से बुलाना, अगर हम बार-बार उनके लिए सोचते रहें, दुखी होकर, दुखी मन से सोचते रहें, तो वहाँ वो भी सही ढंग से नहीं रह पाते हैं। वो हमारे सपने में आकर हमें चेताते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, कुछ जो होती हैं आत्माएं या हमारे प्रियजन होते हैं, क्रुद्ध होते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, किसी आत्मा की इच्छाएं पूरी नहीं हो पाती हैं, यानी कि इस जन्म में उनकी इच्छाएं पूरी तरीके से नहीं हो पाती हैं, तो वो हमारे सपने में आके बार-बार हमें उस बात के लिए कहते हैं, उस बात के लिए उकसाते हैं कि उनके साथ जो हुआ है, किसी की अकाल मृत्यु हो जाती है और कोई बिना किसी रोग के चला जाता है दोस्तों, तो वो ज़्यादातर सपने में आके बहुत असंतुष्ट आत्माएँ होती हैं, तो ऐसे में हमें उनके इशारों को परिपूर्ण तरीके से समझना होगा। अगर हम उनके इशारे समझ गए और हमें पता चल गया कि वो क्या कहना चाहते हैं, तो हम उस चीज़ को पूरा कर सकते हैं। वहीं यदि वो डायरेक्ट भी अगर आपको सपने में बता देते हैं कभी-कभी कि हमारी ये चीज़ पूरी नहीं हुई है, तो तुरंत हमें उसे पूरा कर देना चाहिए, क्योंकि वो बहुत ही असंतुष्ट होते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, सपनों का क्रम इतना ज़्यादा अस्पष्ट हो जाता है, सारे सपने मिक्स हो जाते हैं, तो हमें समझ नहीं आता है। तो ऐसे में जब आप पूर्ण रूप से अपने प्रियजन का जो कथन है या इशारे हैं समझ नहीं पाते हैं, तो आपको क्या करना है दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा दान पुण्य करना है। जी हाँ दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा दान पुण्य करने से आपको बहुत अच्छा फल मिलेगा दोस्तों। यदि आप अपने मृत परिजन के नाम पर ज्यादा से ज्यादा दान पुण्य करते हैं, रामायण अथवा श्रीमद् भागवत गीता का पाठ यदि आप टाइम टाइम पे कराते हैं दोस्तों, तो ये आपके लिए बहुत फलदायी होगा। आपको ये करना चाहिए, अपने मृत परिजन के नाम पे ज्यादा से ज्यादा दान करना चाहिए, जिससे कि उनकी आत्मा को संतुष्टि मिल सके दोस्तों। लेकिन यदि ये क्रम बार-बार हो रहा है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना होगा कि आपको अपने दिमाग पे ज्यादा जोर नहीं देना है, क्योंकि जो आया है उसका जाना तय होता है दोस्तों। कोई भी इस भूमंडल पे लंबे समय तक नहीं रह सकता, तो हमें इस सच्चाई का सामना करते हुए चलना चाहिए दोस्तों। तभी श्री कृष्ण ने अर्जुन से श्रीमद् भागवत गीता के द्वारा कहा था, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक न चैनम क्लेदयन्त तापो न शोष्यति मारुत। अर्थात आत्मा को ना ही कोई तलवार काट सकती है, ना ही कोई अग्नि जला सकती है, ना ही कोई जल गला सकता है और ना ही कोई वायु सोख सकती है। यानी कि आत्मा अमर है। इसीलिए दोस्तों, आत्मा तो अमर होती है, लेकिन उसका जो लोक होता है वो बदल जाता है, वो दूसरे लोक में चली जाती है। लेकिन ऐसे में यदि हम सपने में बार-बार अपने दिमाग में जोर डालेंगे और बहुत ज़्यादा दुखी रहेंगे हर वक्त अपने उस मृत परिजन को याद करके, तो दोस्तों ये उनके लिए भी सही नहीं है और हमारे लिए भी काफ़ी हद तक सही नहीं होता है। तो ये जो सिलसिला है बार-बार उनके स्वप्न में आने का, तो आपको अगर इससे छुटकारा पाना है या इस चीज़ से आपको निजात पानी है, तो यही उपाय है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा दान पुण्य करें और ज़्यादा से ज़्यादा कुछ ऐसे कई कर्मकांड हैं शास्त्रों में बताए गए हैं, उस मृत के नाम पे आप कर सकते हैं दोस्तों। इससे क्या होगा, उस मृत का आप तर्पण कर सकते हैं उसके नाम पर। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको बहुत आत्मिक संतुष्टि भी होगी कि आप अपने किसी प्रिय के नाम पे ये सब कर रहे हैं और जो आपका प्रियजन है जो आपसे बिछड़ गया है, आपसे दूर हो गया है, उसकी आत्मा को भी संतुष्टि मिलती है दोस्तों। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों, तो इसे ज्यादा से ज्यादा आप शेयर कीजिए और तब तक के लिए बने रहिए chamatkari totke के साथ। धन्यवाद।